मेरे spa mystery and astrology video चैनल पर आपका स्वागत है तो आज हम analysis करेंगे sand का और check करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती है तो as usual शुरू करूंगा fingers के analysis से उसके बाद check करेंगे fingers की setting को and mounts को और सबसे last में हम check करेंगे lines को इस तरह से पुरे hand का जो analysis हम complete तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं सासर ड्रॉ करता जाओंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत न हो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा यह जो number आपको आपकी screen के उपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp number है अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं यह phone consultation लेना चाहते हैं तो इस WhatsApp number पर message send कर सकते हैं दोस्तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक squareish shape में नजर आ रही है जो indicate करती है एक hard working type की nature को और अगर इनकी fingers को check किया जाए तो यहाँ पर प्रती finger यानि कि index finger से थोड़ी सी ज्यादा नजर आ रही है यह है इनकी index finger है और यह है इनकी सूर्य finger अगर इसकी लंबाई को देखा जाए तो यहाँ पर काफी अच्छी length में यह finger थोड़ी सी ज्यादा length में नजर आ रही है गुरू finger से जो दर्शाती है कि native की creativity काफी अच artistic type की qualities ऐसे native के भीतर अधिक रहती है और सूर्य finger का अच्छी length में होना एक अच्छे social circle को भी दर्शाता है और अगर हम बात करते हैं गुरू finger की तो यह finger भी short नहीं है अच्छी length में नजर आ रही है थोड़ा सा जुकाफ गुरू finger का शनी finger की तरफ हो रहा है दोनों finger से middle age के आसपास चाकर और अगर देखा जाए इनकी ब्रसपती finger अच्छी लमाई में होने की वज़े से इन्हें काफी अच्छी leadership qualities देंगी और काफी अच्छी knowledge देगी और अगर हम बात करें इनकी शनी finger की तो आप देख सकते हैं बिलकुल straight यह finger नजर आ रही है काफी अच्छ रहते हैं अब बात करते हैं इनकी mercury finger की mercury finger length में यहाँ पर काफी अच्छी नजर आ रही है लेकिन यह finger low set हो रही है काफी नीचे की तरफ सेट है बाकी fingers के मुकावले अगरम में इसको चेक करते हैं तो यह finger थोड़ा सा नीचे सेट है जिसकी वज़े से थोड़ी सी shy nature रहती ह है व्यक्ति की लेकिन यह finger लंबाई में कम नहीं है सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के बिल्कुल क्रेप पहुंच रही है जिसकी वज़े से ऐसे व्यक्ति के communication skills पे कोई भी गलत प्रभाव नहीं पड़ता communication skills ऐसे नेटिव के बहुत अच्छे रहते हैं और साथी साथ calculate करने की capability भी काफी अच्छी होती है तो ये qualities इनके भीतर रहने वाली है इन fingers की लंबाई अच्छी होने की वज़े से उसके साथ साथ यहां से आप देख सकते हैं thickness में fingers काफी थिक नजर आ रही है जिसकी वज़ ज़्यादा gaps हों तो native खर्चीले सभाव का होता है तो यहां पर बहुत ज़्यादा gaps नहीं है fingers आपस में सती हुई नजर आ रही है जिसकी वज़े से money management ऐसे native की अच्छी रहती है और money management जब अच्छी होते तो ऐसा व्यक्ति काफी अच्छा धन संग्राय करने में भी काम्या रहता है और यहां पर आपको इन दोनों fingers में इस area में काफी अच्छा gap नजर आएगा दोनों fingers थोड़ा सा दूर हट रहे हैं दूसरे से जिसकी वज़े से independent type की nature भी ऐसे व्यक्ति की strong रहती है ऐसे व्यक्ति मनमर्जी के मालिक होते हैं और life में decisions लेते समय किसी और की राय ल आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी mounts को उसके बाद चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी तो यहां पर अगर मैं एक line draw करता हूँ तो कुछ इस तरह है कि एक रेखा बन रही है जिसमें आप देख सकते हैं इनके mounts में से सबसे पहले तो यह mercury mount low set हो रहा है थो जो mercury mount है इसका low set होना जैसे मैंने आपको अलड़ी बताया यह हमें introvert type की nature देता है जब यह mount low set हो जाता तो native बहुत ज़ादा open up होने वाला नहीं होता दूसरों के साथ बहुत ज़ादा खुल कर बात करने वाला नहीं होता थोड़ा सा shy type की जो nature है व्यक्ति की रहती है तो इस तरह की देखते हैं यह थोड़ा सा अपने communications में face करने पड़ सकते हैं otherwise communication में कोई भी problem नहीं है क्योंकि finger की लंबाई में कोई कमी नहीं है और अगर देखा जाए तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा लंबी mercury रेखा का अभाव नजर आ रहा है mercury रेखा दोस्तों बताना चा तो ऐसे native life में काफी अच्छा business कर सकते हैं business के जरिये बहुत अच्छी तरकी ऐसे व्यक्ति कर पाते हैं क्योंकि mercury जो है वो business की समझ व्यक्ति को देते हैं अब बात करते हैं इनके सूरे मांट की सूरे मांट यहाँ पर हलका सा दबता हुआ नजर आ रहा है थोड़ा सा low set भ हमी रहती है ऐसे वक्ति दूसरों की कितनी भी help कर लें कितनी भी मदद कर लें बदले में प्रेज या reward नहीं मिल पाता तो यह थोड़ी से दिक्कत आ जाती है यश ना मिलना और यहाँ पर social circle तो इनका अच्छा रहेगा क्योंकि इनकी सूरे फिंगर की नबाई में कोई कमी नहीं है लेकिन इस mount का हलका सा दबना थोड़ी सी weakness को indicate कर रहा है शनी के अगर हम बात करें तो शनी भी यहाँ पर हलका सा दबता नजर आ रहा है इसकी वज़े से hard work life में थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है इनकी personality भी hard working type की नजर आ रही है और यहां से इस mount का हलका सा अंद है यह जो भागया रेखा है जो आपको नीचे से उपर की तरफ जाती यहां तक पहुंती नजर आएगी इस तरह की रेखा का होना indicate करता है कि native अपने efforts के जरीए life में अच्छी progress कर पाता है और यहां तक यह भागया रेखा चलती है वहां तक comforts काफी अच्छी रहते हैं ले यहां तक यह भागया रेखा पहुंच पा रही जिस वज़े से लगभग 36 की एज के बाद थोड़ सा struggle life में बढ़ेगा थोड़ी सी मेहनत जो है इन्हें ज्यादा करनी पड़ेगी अब बात कर सकते हैं इनके guru mount की तो आप यहां पर देख सकते हैं ब्रस्पती का जो area है spirituality spiritual type की nature ऐसे व्यक्ति की धरम करम के कामों की तरफ काफी अकर्शन बढ़ जाता है खास तोर पर 40 के आसपास यह में चलकर यह सारी चीजें होने के समभावना हैं काफी ज्यादा जुकाव धरम की तरफ होने के समभावना बढ़ जाती हैं जब यह finger जो guru finger है अच्छी लंबा social work जैसे कामों की वज़े से समाज में काफी अच्छा मानसमान भी इन्हें मिल पाता है अब बात करते हैं इनकी major lines की तो यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो heart line है heart line में एक overlapping और gap नज़र आ रहा है कुछ इस तरह का bridge form हो रहा है कुछ इस तरह की रेखा इनके हाथ में nature का होगा ऐसे native caring होने के सासा थोड़े से emotional भी होते हैं जब इस तरह की एक मुड़ी हुई रेखा उपर की तरफ खास तरह पर शनी और गुरू के बिलकुल बीच में जाकर रुकती हुई नज़र आए तो यह समभावन हैं यहां पर काफी ज़दा बढ़ रही हैं लेकिन सा 60-65 के बीच की यहां पर आकर heart से related कुछ दिक्कत या blood pressure जैसी strong problem होने की संभावनाएं भी यहां पर इस रेधर रेखा से नज़र आ रही हैं चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी line of mind को mind के अगर हम बात करें तो mind की line by fork होती नज़र आ रही है कुछ इस तरह की यहां जो branch है इनकी mind की line की एक सीधी रेखा और एक हलकी branch नीचे की तरफ इस तरह की जो रेखा रहती है जैसे यहां पर भी extend हो रही है रेखा आगे बढ़ रही है और यहां जो एक by fork बनता है इस तरह के fork को हम writer's fork का नाम देते हैं ऐसे व्यक्ति जिनके हाथ पर इस तरह का fork mind line की अंत में बन रहा हो इनकी कलपना शीलता काफी ज्यादा होती है अपनी इसी कलपना शीलता का इस्तेमाल करकर ऐसे व्यक्ति कुछ creative काम कर सकते हैं कुछ लिख सकते हैं कुछ designing का काम है कुछ artistic work है कुछ ऐसा काम करने की किशमता इनके भीतर काफी strong हो जाती है लेकिन अ थोड़ा तनाव और stress रहने की स्भावनाएं भी बढ़ जाती है तो यह चीज़ यहां पर थोड़ी सी कई बार नुकसान भी करती है लेकिन overall अगर ऐसा व्यक्ति किसी भी creativity वाले काम में पढ़ जाता है तो यह रिखा काफी अच्छा फाइदा देती है और ऐसे व्यक्ति की business equipment को बढ़ाती है बेश्किक यहां पर mercury रेखा मौझूद नहीं है लेकिन यह रेखा भी mercury रेखा की तरह ही act करती है चले आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी line of life को अब देख सकते हैं life की line काफी अच्छी लंबाई में है लगबग 65 की आसपास यह थोड़ी सी weakness को indicate क कर रही है उसके बाद यह रेखा ब्रांचिस में बट रही है यह रेखा यहां से लेकर यहां तक तो बिल्कुल clear नजर आगी उसके बाद यह रेखा कुछ इस तरह की हलकी ब्रांचिस में आगे divide होती आपको नजर आएगी इस तरह की आगे चलकर विभाजन हो रहा है इस र प्रावलिंग के चांसिस ऐसे व्यक्ति को मिलते हैं जिनके इस माउंट के ओपर केतू माउंट के ओपर इस तरह के चिन बने इस तरह का फिश ऐसा सिंबल बन रहा हो तो ऐसे व्यक्ति लाइफ में लंबी दूरी की यात्राएं करते हैं अचानक धनलाव ऐसे व्यक्ति को हो सक और इंशोरेंस का पैसा या अचानक धनलाब होने की संभावनाओं को यह चिन काफी ज़्यादा एंहांस कर देता है और उसके साथ आप यहां पर देख सकते हैं एक रेखा आपको नज़राई कुछ इस तरह की बहुत ही छोटी साइसी रेखा यहां पर लेकिन इस तरह की परपटी बना पाने में भी काम्याब रहता है शुक्र माउंट की बात की जाए तो वीनस माउंट यहां पर काफी प्रॉमिनेंट है उबरा हुआ वीनस माउंट जो इंडिकेट करता है थोड़े से खर्चीले सभाव को भी और इस तरह का माउंट होने से नेटिव को हरत रह लाइफ में जरूर मिल जाती है और अगर हम बात करें इनके चंदर माउंट की तो यह माउंट बिलकुल क्लियर नजर आ रहा है यहां पर चंदर माउंट से कोई भी दिक्कत नजर नहीं आ रही सिर्फ इनकी माइंड लैंड की कुछ ब्रांची यहां पर जैसे लाइट ब्र रही है और ओवर इमेजिनेशन को यह रहा है दर्शाती है जिस वजह से थोड़ी दिक्कत हो सकती है लेकिन ओवरॉल चंदर माउंट में किसी तरह की कोई भी नेगटिव चिन ना होनी के वज़ए से माइंड की स्टेविलिटी बनाने में यह काफी हलफुल रहेगा दोस्त तो यह कुछ अनेलसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी स्वालों के जो आप एक ही वीडियो के दिरूँ दे पाऊं लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन या स्वाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेशन पैंड झाल